दोस्तों, अगर आप एक अच्छी बॉडी बनाना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि आपकी जो स्किन हो काफ़ी ग्लो करे या फिर आप चाहते हैं कि आपकी जो बाल हैं वो काफ़ी अच्छे रहें, इसके साथ साथ आप अपनी सेक्स लाइफ को भी इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी होता है कि आपका जो Testosterone लेवल होना चाहिए वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिनको Testosterone लेवल जो होता है वो काफ़ी कम होता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Testosterone लेवल आप कैसे बढ़ा सकते हैं, उसके अगर कम हो जाता है यानी कि Testosterone अगर आपके बॉडी में कम हो जाता है तो उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आपकी बॉडी में होती है, Testosterone लेवल क्या होता है, Testosterone लेवल को आप कैसे घरेलू रूप से, यानी कि आपको इसके लिए कोई भी मेडिसिन वगैरह नहीं लेनी है, घरेलू रूप से कैसे Testosterone लेवल का आप बढ़ा सकते हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि Testosterone लेवल को कैसे आप बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि Testosterone क्या होता है। दोस्तों Testosterone एक हार्मोन होता है जो महिला और पुरुष यानी कि मेल और फीमेल दोनों में पाया जाता है। दोस्तों महिलाओं में इसकी जो मात्रा होती है बहुत ही कम होती है, यानी कि ना के बराबर होती है, पर पुरुषों में ये प्राइमरी हार्मोन्स होता है, यानी कि पुरुषों में अगर बात करें तो उनकी जो दाढ़ी आती है और बाल होते हैं, सेक्स लाइफ आपकी जो होती है, आपकी मसल्स बनेंगे या फिर नहीं, ये सारी चीज़ें डिसाइड करता है आपका Testosterone लेवल। यानी कि अगर आपके बॉडी में Testosterone लेवल की कमी वगैरह होती है तो आपकी दाढ़ी या फिर बाल बहुत जल्दी झड़ने लगती हैं, आपकी सेक्स लाइफ काफ़ी ख़राब हो जाती है। इसके साथ साथ आपकी जो हार्मोनल चेंजेस होती हैं बॉडी में, आपकी हड्डी जो होती हैं वो काफ़ी कमज़ोर होती है, मगर आप मसल्स चाहते हैं तो उसके लिए भी आपका जो Testosterone लेवल होता है वो हाई होना चाहिए। यानी कि सारी जो जिम्मेदारियाँ होती हैं इन सारे कामों के लिए वो आपकी जिम्मेदारी होती है Testosterone लेवल की। दोस्तों Testosterone लेवल जो आपकी होती है वो तीस से पैंतीस उम्र तक काफ़ी हाई पे रहती है, यानी कि अपने पीक पे रहती है और इसके बाद वो कम होने जा होने लगती है। यानी कि अगर आप पैंतीस उम्र से ज़्यादा हो गए हैं तो आपके Testosterone आपके बॉडी में कम होने लगता है, जिससे आपके मसल्स जो हैं कमज़ोर होने लगते हैं, आपकी हड्डियाँ वगैरह कमज़ोर होने लगती है। तो ऐसे में आप में से कई सारे युवा होंगे जो इससे परेशान होंगे, वो बॉडी बनाना चाहते होंगे, आप अपने चेहरे पे ग्लो लाना चाहते होंगे, अपने बाल को या फिर अपने सेक्स लाइफ को इम्प्रूव करना चाहते होंगे, लेकिन आपके बॉडी में Testosterone लेवल की कमी होती है। अब Testosterone लेवल की कमी कैसे होती है और कैसे पता करें कि हमारे बॉडी में Testosterone लेवल की कमी है या फिर नहीं, उसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी बॉडी में Testosterone लेवल का स्तर क्या है, यानी कि आपकी बॉडी में Testosterone की लेवल क्या है, तो उसके लिए सबसे पहला आता है कि आपकी बॉडी अगर नहीं बन रही, यानी कि आपकी हड्डियाँ काफ़ी कमज़ोर हैं, आपकी हड्डियों में से आवाज़ वगैरह आती है चटक की, इसके साथ साथ अगर आपके मसल्स नहीं बन रहे हैं तो उसका मेन कारण हो सकता है कि आपकी बॉडी में Testosterone लेवल की कमी हो। तो ये पहला कारण होता है जिससे आप पता कर सकते हैं कि आपकी बॉडी में Testosterone लेवल की कमी है। दूसरा आता है कि आपकी सेक्स की इच्छा ना होना। दोस्तों सेक्स की इच्छा तभी होती है जब आपकी बॉडी में Testosterone लेवल की हाई मात्रा होती है। अगर आपकी बॉडी में Testosterone लेवल की कमी होती है तो इससे आप कभी भी आपकी सेक्स करने की इच्छा नहीं होगी। इसके साथ साथ इरेक्शन की कमी हो जाती है, आपको कई सारे प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, आपके जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा इरेक्शन होता है और आप सीधे रूप से कई सारे उसमें प्रॉब्लम्स वगैरह आपको आने लगती हैं। इसके साथ साथ आप में की बॉडी में जो होती है वो सीमन की कमी हो जाती है। दोस्तों सीमन की कमी भी होती है, जो प्रजनन क्षमता होती है हमारी स्वास्थ्य के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और सीमन्स की जो कमी होती है वो बेसिकली डिपेंड करती है आपके Testosterone लेवल पे। जितना आपका Testosterone लेवल हाई रहता है उतना ज़्यादा आपके बॉडी में सीमन्स बनता है। तो ऐसे में अगर आप सीमन की आपकी बॉडी में कमी रहती है तो वो कारण होता है आपका Testosterone लेवल का। इसके साथ साथ बाल आपके झड़ने लगता है। दोस्तों बाल भी झड़ने का कारण जो होता है वो Testosterone लेवल पे ही डिपेंड करता है। अगर Testosterone का लेवल कम होता है या फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो आपके बाल झड़ने लगते हैं। तो आपकी जो बैलेंस होना चाहिए Testosterone लेवल का, तभी आपके बाल नहीं झड़ेंगे, वरना आपके बाल झड़ने लगते हैं। इसके साथ साथ आपकी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा थकावट महसूस होती है आपको, पूरे दिन में आप आराम करते हैं, बहुत ज़्यादा काम नहीं करते हैं, फिर भी आप थके थके फील करते हैं, तो इसका भी कारण हो सकता है कि आपकी बॉडी में Testosterone लेवल की कमी होती है। आपकी बॉडी में अगर ऊर्जा नहीं है, आपके एनर्जी फील नहीं करते हैं, तो ये कारण भी होता है। इसके साथ साथ मसल्स में कमी, जैसे कि हमने ऑलरेडी आपको बताया कि मसल्स में भी अगर आप इंप्रूव करना चाहते हैं, आपकी बॉडी नहीं बन रही है, एक्सरसाइज वगैरह आप तो कर रहे हैं पर आपके बॉडी में मांस वगैरह नहीं आ रहे, तो इसका कारण भी होता है कि आपके बॉडी में Testosterone लेवल की कमी है। इसके साथ साथ आपका मूड स्विंग होगा, यानी कि आपको चक्कर वगैरह भी आ जाएगा। अगर आप, बहुत सारे लोग होते हैं जो उनकी बॉडी में Testosterone लेवल की कमी होती है, जब वो वर्कआउट वगैरह करते हैं या फिर कोई भी हार्डवर्क जैसा काम करते हैं तो उस समय उनको चक्कर वगैरह आने लगता है, मूड स्विंग उनका होने लगता है। तो ये सारे कारण होते हैं जिससे आप पता कर सकते हैं कि आपके बॉडी में Testosterone की कमी है। अब आपको बताते हैं कि Testosterone की आपकी बॉडी में कमी है तो कैसे आप इसका इलाज कर सकते हैं, वो भी घरेलू रूप से, यानी कि आपको कोई भी मेडिसिन वगैरह नहीं लेनी है, सब घरेलू रूप से कैसे आपको उसका उपचार कर सकते हैं। तो पहला का आप इलाज कर सकते हैं, पहला कि आपको तनाव कम करना है। दोस्तों बहुत सारे लोग हैं जो आज के समय में तनाव से परेशान हैं, बहुत सारे आप फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं, अपने पास्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं कि आगे क्या होगा, पीछे कुछ उनके साथ हो गया है तो उसके बारे में सोचे जा रहे हैं। और मेंटली रूप से जितना ज़्यादा आप टॉर्चर रहते हैं, जितना आप परेशान रहते हैं मेंटली रूप से, आपकी Testosterone लेवल की मात्रा कम होती जाती है बॉडी में, जिससे आपके कई सारे प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो Testosterone लेवल बढ़ाना है तो सबसे पहले डिप्रेशन वगैरह अगर तनाव वगैरह है तो कम करिए। इसके साथ साथ शिलाजीत का आप सेवन कर सकते हैं। मार्केट में बहुत ज़्यादा शिलाजीत मिलती हैं, काफ़ी ज़्यादा आज के समय में फेक आ गए हैं, तो आप सही जो गुड क्वालिटी के शिलाजीत होते हैं उसका सेवन कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप शिलाजीत का यूज़ तभी करें जब आप वर्कआउट वगैरह कर रहे हैं, जिनकी बॉडी वगैरह नहीं बन रही है और वो मसल्स वगैरह उनके बॉडी पे नहीं आ रही है कई सारे वर्कआउट करने के बाद भी, तो वो इसका सेवन कर सकते हैं। या फिर आप सेक्स लाइफ को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो उसके लिए भी शिलाजीत का सेवन आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ नारियल का भी आप कर सकते हैं। दोस्तों नारियल में आपके गुड फैट पाए जाते हैं जो कि Testosterone लेवल बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करती हैं, तो आप इसका भी सेवन कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप चाहें तो अश्वगंधा ले सकते हैं, इसमें भी काफ़ी अच्छे हार्मोन्स पाए जाते हैं जो आपकी Testosterone लेवल को काफ़ी बढ़ाती हैं। इसके साथ साथ एक संतुलित आहार आपको लेना होता है, यानी कि दिन में आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन्स वाले, कार्ब्स वाले, फाइबर वाले, जिसमें हाई न्यूट्रिशन वगैरह हो, उन सारे पोषक तत्वों को अपने डाइट में शामिल कीजिए। ब्रेकफास्ट में लीजिए, लंच में लीजिए, डिनर में लीजिए।
जब आप अपने बॉडी को अच्छे अच्छे पोषक तत्व देंगे तो Testosterone लेवल का भी आपको काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे बढ़ता है। इसके साथ साथ Testosterone बढ़ाने के लिए कद्दू का बीज जो होता है वह काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगा, जिसका आप सेवन कर सकते हैं। बेसिकली इसमें जिंक पाया जाता है जो आपके Testosterone लेवल के बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा इसमें मदद करता है। इसके साथ साथ आप चाहें तो और भी कई सारी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि अदरक का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों Testosterone लेवल बढ़ाने के लिए अगर आप अपने खाने में या फिर डाइट में, चाय में या फिर कहीं पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसका जूस वगैरह बना के पी सकते हैं। अदरक का सेवन करने से भी आपका Testosterone लेवल में बढ़ता है। इसके साथ साथ आपको वज़न भी कम करना होगा। दोस्तों अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा है तो उससे ही आपकी जो Testosterone लेवल होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो अगर आप अपने वज़न को कम करेंगे तो आपका Testosterone लेवल ऑटोमेटिकली आपको बढ़ जाएगा। इसके साथ साथ विटामिन डी या फिर अगर आप शराब वगैरह पीते हैं तो उसको भी आपको ध्यान रखना होगा। इसके साथ साथ अगर आप शराब वगैरह पीते हैं तो वो भी एक कारण होता है कि आपका Testosterone लेवल होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। इसके साथ साथ हरी पत्तियाँ या फिर हरी सब्जियों को आपको खाना चाहिए, जिससे आपके Testosterone लेवल काफ़ी बढ़ता है। इसके साथ साथ बहुत सारे तरीके हैं, नेचुरल तरीके से आप अपने Testosterone को बढ़ा सकते हैं, योगा कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं और कुछ इसके साथ साथ आप कुछ यहाँ पे अनार ले सकते हैं। तो कई सारे यहाँ पे घरेलू रूप से भी इलाज होते हैं जो आज के इस वीडियो में हमने आपको बता दिया है। बेसिकली अगर आप अपने Testosterone को बढ़ा लेते हैं तो क्या-क्या बेनिफिट्स मिलता है। सबसे पहले आपका बेनिफिट्स मिलता है आपकी हेयर क्वालिटी, यानी कि आपके बाल जो है काफ़ी मजबूत हो जाएंगे, झड़ रहे हैं तो नहीं झड़ेंगे, सफ़ेद जल्दी नहीं होंगे। इसके साथ साथ आपकी सेक्स लाइफ काफ़ी इंप्रूव होगी Testosterone लेवल के बढ़ने के कारण। इसके साथ साथ बॉडी वगैरह नहीं बन रही है तो उसमें भी काफ़ी इंप्रूव मिलेंगी। स्किन आपकी नेचुरल रूप से काफ़ी ग्लो करेगी, आपको कोई भी क्रीम या फिर पाउडर वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी नेचुरल स्किन काफ़ी ग्लो करेगी जब आपकी बॉडी में Testosterone की काफ़ी अच्छी मात्रा रहती है। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलती है अगर आपकी बॉडी में Testosterone लेवल हाई रहता है। दोस्तों I hope आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप समझ गए होंगे कि Testosterone लेवल की कमी क्यों होती है, Testosterone लेवल क्या होता है, Testosterone लेवल कैसे हम घरेलू रूप से बढ़ा सकते हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में दे दी है। दोस्तों वीडियो आपको अगर हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही जानकारी हम आपके लिए लाते रहते हैं।